अब जैसे मान के चलो एक जॉइंट फैमिली है, उस जॉइंट फैमिली के मतलब दादा दादी अभी जिंदा है, फिर दो बच्चे हैं, दोनों बच्चे अलग हो गए हैं, एक बच्चा शायद माँ बाप के साथ रहता है, एक अलग है, क्योंकि आजकल न्यूक्लियर फैमिली का ट्रेंड चल रहा है। फिर मान लेते हैं इनके नीचे वाले भी जो है वो भी उनमें से एक बच्चा अलग हो गया, इतना बड़ा हायरार्की है। अब श्राद्ध का ऑर्डर क्या रहेगा, किसको किसका श्राद्ध करना है?
पहले तो हम इसको लाइन बाय लाइन देखते हैं। एक पिता है, उसके तीन पुत्र हैं। पहले हम ऐसे चलते हैं। तो वो पिता नहीं रहा। अगर वो तीनों पुत्र उस स्थिति पर एक जगह इकट्ठे हो रहे हैं तो एक ही जगह श्राद्ध होगा। अगर उनके पास ये पॉसिबिलिटी है, वो जॉइंट में है या शहर में, एक ही शहर में है, तो कोई भी कोई भी व्यक्ति उनमें से जो श्राद्ध कर रहा है उस व्यक्ति के यहाँ सभी परिवार के मेंबर इकट्ठे होंगे, श्राद्ध हो जाएगा। एक प्रोसेस। दूसरी प्रोसेस ये है कि मान लीजिए उनमें आपस में ऐसी स्थिति है कि ऐसी स्थिति नहीं बन पा रही, वे अलग अलग शहरों में रहते हैं, अलग अलग शहरों में रह रहे हैं, तो अब स्थिति क्या होगी? तो ऐसी स्थिति में यह होगा कि जो अलग अलग शहरों में रह रहे हैं उनको अलग अलग श्राद्ध अपने पिता का करना होगा, क्योंकि वे तीनों अपने पिता की संतान है, तीनों की ड्यूटी है अपने पिता को श्राद्ध अर्पित करना, श्रद्धा अर्पित करना, शास्त्र कहता है। अब बात आती है इनकी जनरेशन आएगी, तो इनकी जनरेशन जो आपने अभी पूछा कि अमावस्या को करते हैं, तो उनको जो चाहिए वो कर सकते हैं, वो अपने पिता का और अपने दादा दादी का करेंगे।
अगर पिता और दादा दादी जिंदा है तो?
अगर जिंदा है तो फिर वो पिताजी जिनका करते आ रहे हैं, पीछे से जो हो रहा है वो उनका होगा, भाई जो गया उसी का ही होगा,
मतलब करना उनको भी है, चाहे उनकी पिछली।
उनको भी है। अगर अलग है तो अलग से ज्वाइंट है तो ज्वाइंट वेंचर में एक बार में श्राद्ध हो जाएगा, कहीं कोई समस्या नहीं है। और पूरी श्रद्धा का पालन करना होगा।